Welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं, अगर कोई व्यक्ति या तो वो आपका ड्राइवर है या आपका परिचित है जो कि आपके व्हीकल का इस्तेमाल कर रहा था, ड्राइवर है तो आपकी गाड़ी चला रहा था, व्हीकल लेकर गया था आपका परिचित, और आपकी गाड़ी से कोई घटना हो जाती है तो आपकी तो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है और उस व्यक्ति की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है जो कि या तो आपका ड्राइवर है या आपका कोई परिचित व्यक्ति जो गाड़ी चला रहा था, चाहे आप गाड़ी के अंदर साथ में बैठ कर गए हों या केवल वो अपनी आपकी गाड़ी को लेकर के गया हो। पहली चीज़, आपकी गाड़ी को जब्त कर लिया गया है तो कैसे प्राप्त करेंगे आप? पुलिस जब्त कर लेती है एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी को। और अगर दुर्घटना बड़ी हो गई है तो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी और उस व्यक्ति की। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। तो दोस्तों मान लीजिए कि कोई व्यक्ति ए उसकी गाड़ी को लेकर के जाता है बी। अब बी को आप ड्राइवर भी काउंट कर सकते हैं और बी को आपका परिचित व्यक्ति भी, जानकार व्यक्ति भी काउंट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बी गाड़ी लेकर के जाता है और गाड़ी को चलाता है लापरवाही से, उतावलेपन से, यानी रैश एंड नेग्लिजेंसी में वो गाड़ी को चलाता है। तो यहाँ पर सिर्फ गाड़ी को रैश एंड नेग्लिजेंसी से चलाना ही 279 आईपीसी का अपराध है। और 279 आईपीसी के अंदर 6 महीने की सजा का प्रावधान किया गया है दोस्तों, और 1000 रुपये से उस व्यक्ति को दंडित किया जा सकता है जो कि उस वे में गाड़ी चला रहा है जो कि उतावलापन और लापरवाही है। यहाँ पर अभी तक आपका रोल शुरू नहीं हुआ है क्योंकि आप मालिक हैं उस गाड़ी के, लेकिन चला कोई और रहा है। आपको केवल इस बात का ध्यान रखना है कि आप जिस व्यक्ति को गाड़ी दे रहे हैं वो उसके पास लाइसेंस हो। आप किसी ऐसे व्यक्ति को गाड़ी नहीं दें जिसके पास लाइसेंस ही नहीं था। तो ये मेरी टिप्स है एडिशनल। अब बात करता हूं कि चलिए उसने उतावलेपन लापरवाही से गाड़ी चलाई और किसी को ठोक दिया और उसमें किसी व्यक्ति की सिंपल हल्की फुल्की चोट आई, सिंपल इंजरी, तो 337 आईपीसी का भी उसने अपराध कर दिया आपकी गाड़ी चलाते समय। तो 337 आईपीसी में 6 महीने की सजा का प्रावधान है और 500 रुपये से ऐसे व्यक्ति को दंडित किया जा सकता है। और मान लीजिए कि उस व्यक्ति ने जिस व्यक्ति को ठोका उसकी चोट गंभीर आ गई है, गंभीर के अंदर चाहे उसकी फ्रैक्चर हुआ हो, कोई ग्रीवियस हर्ट हो गया उसको, तो ऐसी स्थिति के अंदर 338 आईपीसी उसी व्यक्ति पे लगेगी जो गाड़ी को यूज कर रहा था, चला रहा था। 338 आईपीसी के अंदर 2 वर्ष की सजा का प्रावधान है। इसके अलावा यदि उस व्यक्ति ने गाड़ी रैश और नेग्लिजेंसी से चलाते हुए किसी व्यक्ति को टक्कर मारी और उसकी मृत्यु ही हो जाती है तो यहां पर उसने 304 ए आईपीसी का अपराध कर दिया है दोस्तों। और 304 ए आईपीसी के अंदर 2 वर्ष की सजा का प्रावधान है और जुर्माना जो चाहे कोर्ट वो तय कर दे, मर्यादित होता है, इतना ज्यादा नहीं लगाती कोर्ट।
तो यहाँ पर ये चार धाराएं ऐसी हैं जो कि एक्सीडेंट के अंदर चलती हैं। अब ये व्हीकल हो या कोई अन्य कोई साधन, एग्जाम्पल के तौर पे कोई राइडिंग के लिए घोड़ा हो, एनिमल्स भी इसके अंदर आएंगे। आप उनको लापरवाही से अगर उतावलेपन में दौड़ाते हैं और उससे कोई इंजरी हो जाती है तो यही धाराएं उसके अंदर ऐड की जाएंगी। अब बात आती है कि आपका क्या रोल है। सबसे पहला आपका रोल आता है कि आपकी गाड़ी का इंश्योरेंस होना बहुत ज़रूरी है। आपने आपकी गाड़ी दी और उसका इंश्योरेंस नहीं था तो ऐसी स्थिति के अंदर आपके खिलाफ एमवी एक्ट के तहत कोर्ट में परिवाद आएगा, उसका तो चालान आएगा, उसके खिलाफ तो चार्जशीट आएगी और आपके, आपके लिए इस्तिगासा आएगा। तो आप या तो उसको आप चाहें तो उसको फाइट कर सकते हैं और चाहें तो तुरंत ऑन the spot जो भी फाइन कोर्ट तय करे उस फाइन को जो भर करके आप जा सकते हैं। आपको एग्जांपल देता हूं मैं कि आप गाड़ी चलाते हैं, वो यातायात वाले आपको पकड़ते हैं ड्राइविंग लाइसेंस के लिए, आरसी आपके व्हीकल की गाड़ी के आरसी के लिए या इंश्योरेंस के लिए, और चालान काट देते हैं, तो वो वाला चालान आपका भरा जाएगा अगर आपने कमी छोड़ रखी है तो। अब दोस्तों, गाड़ी केवल वही व्यक्ति छुड़वा सकता है जो उसका ओनर हो और या फिर जिसके नाम पे कोई पावर ऑफ अटॉर्नी कर दी गई हो गाड़ी को लेकर के, तो गाड़ी को सीज कर लिया जाएगा उस व्यक्ति से जो उसका मालिक है ना, उससे सीज करेगी पुलिस आकर गाड़ी, क्योंकि पूरे कागजात जो हैं वो गाड़ी के मालिक के पास हैं। तो गाड़ी की आरसी लेगी, उसके कागजात ले, उसके इंश्योरेंस लेगी, अगर परमिट वाली गाड़ी है तो परमिट लेगी, ये सारी, और फिटनेस है तो फिटनेस लेगी, ये सारे डॉक्यूमेंट लेकर के जब्त करेगी, गाड़ी को भी सीज करेगी। अब दोस्तों 279 आईपीसी जो है फिर अवेलेबल है, थ्री थ्री मतलब जितनी भी धाराएं 337, 338 और 304 ए आईपीसी, ये चारों अवेलेबल है। अगर पुलिस किसी व्यक्ति को पकड़ती है तो उसकी ज़मानत हैंड टू हैंड हो जाती है, कोर्ट के अंदर जाते तुरंत ज़मानत है। ये जो मैंने एक्सीडेंट की जो भी धाराएं आपको बताई थी अभी, लेकिन इसमें दो धाराएं जो हैं जिनमें राजीनामा हो सकता है और दो धाराएं ऐसी हैं जिसमें राजीनामा नहीं हो सकता। 337 और 338 में राजीनामा हो सकता है, 279 और 304 ए आईपीसी में राजीनामा नहीं हो सकता। तो जिस व्यक्ति पे कोई केस चलता है तो केवल वो उन धा-, दो धाराओं में राजीनामा कर सकता है और बाकी एक धारा को उसको फेस करना पड़ेगा। आप गवाह को बुला करके चाहें गवाही चेंज करा सकते हैं। आपको मैं इंश्योरेंस की सलाह इसलिए दे रहा हूं कि अगर आपने गलती कर दी, इंश्योरेंस नहीं हुआ और किसी ऐसे व्यक्ति की मौत हो जाती है जो अच्छी अर्निंग कर रहा होता है, तो फिर क्लेम उस व्यक्ति पे जाएगा जो गाड़ी का मालिक है, चाहे फिर वो कोई भी चला रहा हो, गाड़ी आपका ड्राइवर चला रहा हो या आपका दोस्त चला रहा हो, पूरा क्लेम आप देंगे। इंश्योरेंस कंपनी नहीं है क्योंकि आपके पास आपने इंश्योरेंस नहीं कराया था, इंश्योरेंस कराया होता तो इंश्योरेंस कंपनी पे करती, तो आपका रोल कहीं नहीं आ रहा होता। आपका कोई ड्राइवर नहीं है, आपका कोई परिचित नहीं है जिसने एक्सीडेंट किया, आपने खुद ने एक्सीडेंट किया है, तो ये सब धाराएं आप पे लग जाएंगी। जो जो ऑफेंस हुआ उसके अकॉर्डिंग, अगर मरा नहीं है आदमी, ग्रीवियस हर्ट है, तो 338 तक आकर के सीमित हो जाएंगी धाराएं तीनों।
तो इस तरह से मामला दर्ज होगा। कोर्ट में जाकर के एक आवेदन करना होता है आपको आपकी गाड़ी छुड़ाने के लिए, और आपको डॉक्यूमेंट दिखाना पड़ते हैं कि आप ही उसके मालिक हैं। कोर्ट ऑर्डर कर देती है आपके फेवर में। फिर आपको वो जो ऑर्डर है उसको लेके जाना पड़ता है उस थाने पे जहाँ पर आपकी गाड़ी को सीज़ किया गया है। वहाँ जाकर के आपको वो ऑर्डर दिखाना पड़ता है। वो आपकी फॉर्मेलिटीज़ के लिए दो साइन कराते हैं और आपको गाड़ी को सुपुर्द कर देते हैं। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि क्या होता है एक्सीडेंट केस के अंदर और आपकी कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है और वो व्यक्ति जो गाड़ी चला रहा था उसकी कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, इसको शेयर करके दूसरे लोगों तक पहुंचाएं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks.